हेलो एवरीवन, मैं हूं Advocate Rahul Mishra और आज की वीडियो में हम लोग ये समझने की कोशिश करेंगे कि वो क्या तरीके हैं जिनके माध्यम से बिना तलाक लिए हुए अपनी शादी को आप समाप्त कर सकते हैं। लेकिन वीडियो में पूरा शुरू करूं उसके पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं या पहली बार आ रहे हैं या अभी तक आप लोगों ने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ एक हम्बल रिक्वेस्ट और है, अगर आप मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हैं तो अपनी अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराकर ही फोन करें, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बिना अपॉइंटमेंट मेरे लिए बात कर पाना कतई संभव नहीं होगा। देखिए दोस्तों, शादी ब्याह एक ऐसा मसला होता है जिसमें व्यक्ति को बहुत सोच समझकर करना चाहिए और without you know proper preparation and proper investigation आपको विवाह नहीं करना चाहिए। लेकिन कभी-कभी परिस्थितियां ऐसी हो जाती है कि विवाह आपका हो जाता है जिससे आपको आजीवन परेशानी झेलनी पड़ती है, जिसकी वजह से आप सोचते हैं कि कुछ ऐसा तरीका होता जिससे मैं इस चीज से मुक्ति पा जाता, कोर्ट कचहरी के चक्कर भी न लगाने पड़ते। आज जो मैं आपको 12-13 कंडीशंस बताऊंगा, अगर उनमें से एक कंडीशन भी आपके साथ है तो आप बिना तलाक के ही आप उस महिला से, उस व्यक्ति से छुटकारा पा सकते हैं। ये दोनों वीडियो, जो वीडियो है वो दोनों महिला और पुरुष दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, कुछ कंडीशंस ऐसी हैं जो हिंदू मैरिज एक्ट में बताई गई सेक्शन 12 में, जिसके माध्यम से आप अपनी शादी को नल एंड वॉइड घोषित करा सकते हैं, यानी कि शून्य घोषित करा सकते हैं। देखिए, पहली कंडीशन है कि जब तथ्य छुपाकर आपसे शादी करी गई, यानी कि अगर आपको वो टर्म्स एंड कंडीशंस पता होती जो आपको बताई गई हैं और जो अब आपको पता चली हैं, अगर आपको पहले से पता होती तो आप विवाह नहीं करते, यानी कि आपसे जो भी फैक्ट्स छुपाए गए, फैक्ट्स छुपाकर आपसे शादी करी गई और कराई गई, और इस माध्यम से अगर आपको ये पता होता तो आप शादी नहीं करते। तो पहली कंडीशन तथ्य छुपाकर शादी करना, यानी कि जैसे बायोडाटा गलत देना, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन गलत बताना, एज गलत बताना, या उसके जो है कुछ भी गुण दोष को जो है छुपाना, छुपा कर करा गया है तो आप उससे मुक्ति पा सकते हैं। दूसरी कंडीशन क्या है कि जब जबरदस्ती आपसे शादी करी हो, बंदूक के नोक पर, जैसे पुराने जमाने के पिक्चरों में दिखाते थे, जबरदस्ती शादी कराई गई हो अगर आपसे किसी की आपकी मर्जी के खिलाफ, तो भी आप अपनी शादी को शून्य घोषित करा सकते हैं, लेकिन इसको आपको साबित करना पड़ेगा। दूसरी कंडीशन क्या है कि जब आपके पति या पत्नी की पहले से ही शादी ऑलरेडी हो रखी हो और वो आपसे तथ्य छुपाकर फिर शादी कर रही हो, ठीक है, तब भी आप उस शादी को शून्य घोषित करा सकते हैं। और एक और कंडीशन है, जब आपकी शादी मान लीजिए आप नाबालिग थे, आप 21 साल से कम उम्र के थे, क्योंकि लड़के की एज के लिए बताया गया 21 साल होनी चाहिए उसकी शादी के लिए मिनिमम। अगर 21 से कम थे और आपकी शादी जबरदस्ती बिना आपकी मर्जी के करा दी गई, नाबालिग अवस्था में करा दी गई, और जब आप चाहें तो इस चीज को भी शून्यकरण करा सकते हैं, शून्य घोषित करा सकते हैं। अब मान लीजिए प्रतिबंधित रिश्तेदारों में अगर आपकी शादी हुई जिससे आपका भाई बहन का संबंध हो रहा है, ब्लड रिलेशन में अगर शादी हो रही है, तो हिंदू लॉ के हिसाब से आप ब्लड रिलेशन में भाई बहन के संबंध जिससे सापिंड है उससे शादी नहीं कर सकते हैं। तो अगर ये कंडीशन उसमें भी लगी हुई है तो आप उस शादी को भी शून्य घोषित करा सकते हैं। अब अगर आपके पति या पत्नी को आजीवन कारावास की सजा हुई है और वो आपसे छुपा रहा है, इस कंडीशन में भी आप अपनी शादी को शून्य घोषित करा सकते हैं। उसके बाद अगर आपकी वाइफ का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड है, क्रिमिनल रिकॉर्ड है तो इस कंडीशन में भी आपको बताया नहीं गया और आप इस आधार पर भी अपनी शादी को शून्य घोषित करा सकते हैं, यानी कि नल एंड वॉइड कर, कर सकते हैं, उनसे मुक्ति पा सकते हैं। अब शादी के पहले अगर आपकी वाइफ प्रेग्नेंट है, प्रेग्नेंट वो किसी और से है, तो आप शादी अगर आपसे करी जा रही है और आपको बताया जा रहा है कि बच्चा आप ही का है लेकिन आपका नहीं है, आप जानते हो, तो इस कंडीशन में भी आप उस शादी को शून्य घोषित करा सकते हैं। अगर पार्टनर आपका नशे का आदी है, पार्टनर नशा करता है, अननेसेसरी के बहुत सारे ड्रग्स वगैरह ले रहा है, कुछ ऐसे मादक द्रव्य ले रहा है जिससे वो होश हवास खो देता है, तो इस कंडीशन में भी आप उस शादी को शून्य घोषित करा सकते हैं। उसके बाद जैसे एड्स जैसी भ्रामक बीमारी है, भयानक बीमारी है, जिसकी वजह से आपको भी वो हो सकती है, आपको भी कॉन्टेजियस डिसीज है, आपको भी हो सकती है और आप सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज है, तो हस्बैंड वाइफ के बीच में डेफिनेटली फिजिकल रिलेशनशिप स्टैब्लिश होंगे, तो आपके लिए भी प्रॉब्लम हो जाएगी। इस आधार पर भी आपसे छुपाया गया और ऐसी प्रॉब्लम आ गई तो इस आधार पर भी अपनी शादी को आप शून्य घोषित करा सकते हैं, बिना तलाक के मुक्ति पा सकते हैं। पत्नी आपकी दिमागी रूप से अगर विकसित नहीं है, मेंटली फिट नहीं है, तो भी आप अपनी शादी को शून्य घोषित करा सकते हैं जब आपको ये सब छुपा कर किया गया है। उसके बाद अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स करने में सक्षम नहीं है शादी के पहले से ही और ये आपसे बताया नहीं गया है, तब भी आप अपनी शादी को शून्य घोषित करा सकते हैं। इस तरीके से ये जो मैंने बारह तेरह आधार आपको बताए हैं, इन आधार में से अगर एक भी आपके मैटर में है तो आप इस आधार पर अपनी शादी को खत्म करा सकते हैं बिना किसी जो है डाइवोर्स के चक्कर में पड़े हुए। सीधे शादी को शून्य घोषित कराइए और इस आधार का अगर आप प्रयोग करते हैं तो आपको मेंटेनेंस एक्सेट्रा भी कुछ नहीं देना पड़ेगा, क्योंकि मेंटेनेंस जो होगा वो पत्नी को दिया जाएगा, 498 है उस व्यक्ति के ऊपर लगेगा जब उसकी पति पत्नी होगी, दहेज का मुकदमा उस व्यक्ति के ऊपर लगेगा जब उसकी पत्नी होगी। जब आपकी वो पत्नी ही नहीं तो आपके ऊपर मेंटेनेंस का मुकदमा भी नहीं चलेगा, आपके ऊपर दहेज का मुकदमा भी नहीं चलेगा, आपके ऊपर कोई भी डोमेस्टिक वायलेंस का भी मुकदमा नहीं चलेगा। तो कोई भी ऐसा केस नहीं होगा जो हस्बैंड वाइफ और उसकी फैमिली के मैटर में होते हैं। तो यहाँ पर अगर अपनी मैरिज को आप शून्य घोषित करा देते हैं, इसको नल एंड वॉइड घोषित कर देते हैं, जीरो बता देते हैं, तो आप इन कंडीशंस में अपने आप को बचाने में सक्षम हो जाएंगे। I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, क्लियर है। क्लियर है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। Facebook Instagram Twitter पर अभी तक आपने मुझे अगर फॉलो नहीं किया तो प्लीज वहां फॉलो करिएगा। साथ ही साथ अगर आप मुझसे किसी भी पर्सनल मैटर पर बात करना चाहते हैं, चाहे लीगल या पर्सनल, कोई भी मेरा लीगल ओपिनियन अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे बात कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको अपनी अपॉइंटमेंट शेड्यूल करानी पड़ेगी। अपॉइंटमेंट के लिए नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसलिए कोई भी matrimonial कंडीशन है, कुछ भी विवाद है तो पहले लॉ को प्रॉपरली पढ़िए, उसको एनालाइज करिए और अपनी बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करते हुए बिना डरे आगे बढ़िए। Thank you so much. जय हिंद।